हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम विज्ञान का पेपर का यहाँ पे संपूर्ण हल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, आप सभी को विज्ञान के पेपर को हल करने के लिए तीन घंटा पंद्रह मिनट का समय मिलेगा, जो आपको पूर्णांक रहेगा सत्तर नंबर का रहेगा। फ्रेंड्स, इसके जो निर्देश दिए रहते हैं आप सभी को पता है। चलिए सीधे प्रश्नों को हल करते हैं। आप सभी का जो खंड क है, जिसमें बहुविकल्पी प्रश्न है, टोटल बीस बहुविकल्पी प्रश्न है, जिसमें से उपखंड अ है, ठीक है। अब देखिए प्रत्येक प्रश्न जो है फ्रेंड्स एक एक नंबर का है। आपका पहला नंबर का सवाल है, यदि आपतन कोण आई तथा परावर्तन कोण आर हो तो अपवर्तित किरण विचलित होगा। तो फ्रेंड्स आप सभी को पता है कि देखिए ये आपका समतल है और इस पे क्या होता है कि आपका ये एक आपतित किरण आपतित होता है, ठीक है, और यहाँ से ये क्या होता है परावर्तित हो जाता है, और यहाँ पे क्या होता है एक अभिलंब होता है। फ्रेंड्स इसमें आप जब ध्यान से देखेंगे तो इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पे जो कोण बनता है क्या होता है आपका कोण आई होता है, क्या होता है यहाँ पे आई होता है, और ये कोण जो होता है आर, ये आपतन कोण हुआ, ये अपवर्तन कोण हुआ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपतित किरण अपरावर्तित परावर्तन कोण आर हो तो अपवर्तित किरण विचलित होगा। तो देखिए अपवर्तित किरण विचलित होगा तो पूछेगा तो क्या होगा आपका आई माइनस are, यानी कि आपको अप, अप, आपतन कोण और परावर्तन कोण में से घटा घटाते हैं तो आपको अपवर्तित किरण पता चलता है। यहाँ पे इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अगला नंबर का सवाल दूसरा नंबर का क्या है कि ताप बढ़ाने पर किसी चालक का वैद्युत प्रतिरोध होता है। तो फ्रेंड्स इसको आप याद करके जाइएगा। तो देखिए वैद्युत प्रतिरोध किससे दिखाते हैं, कैपिटल आर से दिखाते हैं। किसी चालक तार, यानी देखिए यहाँ पे चालक तार है, किसी चालक तार के यदि ताप बढ़ाते हैं तो उसका प्रतिरोध क्या होता है, बढ़ता है। इस प्रश्न का सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इसके साथ में याद रखिएगा फ्रेंड्स कि आपका एक अचालक होता है, अचालक पूछेगा और कहेगा अचालक का यदि आप ताप बढ़ाते हैं तो उस समय इसका प्रतिरोध क्या होता है, घटता है। तो फ्रेंड्स यहाँ से दो प्रश्न को आप जरूर याद रखिएगा। यदि चालक कहता है और ताप बढ़ाता है तो उसको प्रतिरोध बढ़ता है, यदि अचालक कहेगा और उसका ताप बढ़ाएगा तो प्रतिरोध घटता है। तो इन दोनों प्रश्नों को यहाँ पे आप क्लियर कर लीजिए, ठीक है। अगला देखिए तीसरा नंबर का सवाल क्या है कि प्रिज्म द्वारा विचलन अधिकतम होता है। तो फ्रेंड्स देखिए बार बार प्रश्न आता है आपसे, विचलन हो गया, अपवर्तनांक हो गया, ठीक है, प्रकिरण हुआ, इससे सवाल पूछता है बार बार। देखिए विचलन पूछता है अधिकतम होगा। अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, बैंगनी रंग का, हरे रंग का, पीले रंग का या लाल रंग का। तो विचलन जो होता है सबसे अधिकतम जो होता है बैंगनी रंग का होता है। तो इसका सही जवाब क वाला होगा। यदि प्रश्न यही पूछता कि विचलन कम किसका होता है, यदि आपका पूछता कि किसका विचलन कम होता है तो याद रखिएगा विचलन जो होता है कम होता है लाल का होता है, और अधिक पूछेगा तो किसका होता है, बैंगनी का होता है।
चौथा नंबर का सवाल देखिए, एक अवतल दर्पण, यहाँ ध्यान दीजिए कौन सा दर्पण है, अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या कितना है, 20 सेंटीमीटर, इसकी फोकस दूरी पूछा है। देखिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि फोकस को किससे दिखाते हैं, फोकस दूरी की एफ से, और ये जो वक्रता त्रिज्या है आर से दिखाते हैं। फोकस दूरी जो होता है वक्रता त्रिज्या का आधा होता है। यहाँ पे देखिए आपका वक्रता त्रिज्या कितना दिया है, 20 दिया है, और बटा के दो भाग देंगे कितना होगा, 10 सेंटीमीटर होगा। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, ऑप्शन के जब ध्यान देंगे तो माइनस बीस लिखा है और माइनस दस लिखा है, प्लस बीस और प्लस दस है। तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स कि जब अवतल दर्पण होता है तो अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होता है वह हमेशा माइनस में होता है। यहाँ पे दस है तो कितना होगा, माइनस दस होगा। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो अवतल दर्पण की फोकस दूरी क्या होगा, तो माइनस में होता है तो माइनस दस सेंटीमीटर हो जाएगा। अगला सवाल देखिए कि एक प्रोटॉन पर विद्युत आवेश की मात्रा होती है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, फिर इसके बाद आपको बताते हैं। देखिए क वाला ऑप्शन है कि दस गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम, या छः दशमलव दो पाँच गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम, या एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम, या माइनस एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम। देखिए प्रोटॉन पर जो विद्युत आवेश होता है वो होता है आपका एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम ही होता है। लेकिन एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, ठीक है, प्रोटॉन हमेशा क्या होता है, धनात्मक होता है, तो यानी कि धन एक दशमलव छः गुणे दस माइनस उन्नीस कुलाम होगा। तो धनात्मक में देखें तो ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। यहीं पे फ्रेंड्स आपसे पूछता प्रोटॉन की जगह पे आपको दे देता इलेक्ट्रॉन, क्या देता, इलेक्ट्रॉन, और पूछता कि इलेक्ट्रॉन पे आवेश कितना होता है, तो इलेक्ट्रॉन पे जो आवेश होता है माइनस एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम होता है। इसको याद रखिएगा। इलेक्ट्रॉन पे पूछेगा तो माइनस एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम, और प्रोटॉन पे पूछेगा तो एक दशमलव छः गुणे दस पे माइनस उन्नीस कुलाम होता है, ठीक है। और यहीं पे प्रश्न यदि आपसे पूछ लेता कि न्यूट्रॉन पे कौन सा आवेश होता है, तो न्यूट्रॉन पे किसी प्रकार का आवेश नहीं होता है, ठीक है। ये प्रश्न आपको जो बोर्ड में पूछ सकता है, सभी क्लियर हो गया होगा। अब देखिए छठवां नंबर का सवाल क्या है कि किसी तार की लंबाई उसकी प्रारंभिक लंबाई की तीन, तीन गुने करने पर उसका प्रतिरोध होगा, ठीक है। अब देखिए ऑप्शन दिया नौ गुना हो जाएगा, तीन गुना होगा, एक बटा के नौ गुना होगा, या एक बटा के तीन गुना होगा। तो देखिए फ्रेंड्स आप सभी को प्रतिरोध का फार्मूला पता, आर इक्वल टू क्या होता है, रो एल अपान ए होता है। यानी कि यहाँ पे देखा जाए तो आर क्या होता है, समानुपाती होता है किसके, एल के। और देखिए यहाँ पे आपकी लंबाई बढ़ेगा तो आपको साथ में क्या होता है, प्रतिरोध बढ़ता है। यदि हम लंबाई को कितना गुना कर दें, तीन गुना, तो उसमें प्रतिरोध कितना गुना हो जाएगा, तीन गुना ही होगा। तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा कि किसी तार की लंबाई को हम तीन गुना करते हैं तो उसका प्रतिरोध कितना होता है, तीन गुना हो जाता है, ठीक है।
अब यहाँ से एक चीज़ ध्यान दीजिएगा फ्रेंड्स, प्रश्न बनता है कि किसी तार की लंबाई को खींचकर, यदि आप सवाल में देता खींचकर, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, खींचकर यदि तीन गुना करता, यदि जैसे तार है उसकी लंबाई को खींचकर तीन गुना करता तो उसका प्रतिरोध क्या हो जाता, आर जो होता है वो होता है एन स्क्वायर आर के होता है, ये याद रखिएगा ना। यदि खींच कर कहेगा तो तितली के नौ गुना हो जाएगा, ये डायरेक्ट करेगा उसकी प्रारंभिक लंबाई को तीन गुना करे तो डायरेक्ट तीन गुना खाली हो जाएगा, ठीक। इन शब्दों को ध्यान दीजिएगा, नहीं तो आप प्रश्न आप बोर्ड के एग्जाम में गलती करके चले आएंगे, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। सातवां नंबर का सवाल देखिए, स्वास्थ्य आँख के लिए दूरस्थ बिंदु होता है, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन आपका पच्चीस होगा, पच्चीस मीटर होगा, सौ सेंटीमीटर या अनंत होगा। यहाँ से आपके पेपर में दो प्रश्न बार बार पूछता है, देखिए याद रखिएगा दो प्रश्न कौन कौन सा पूछता है इसे बताते हैं आपको। एक होता है दूर बिंदु, एक होता है दूर बिंदु पूछता है, एक होता है निकट बिंदु, निकट बिंदु, ठीक है। ये पूछता है स्वस्थ आँख के लिए, स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु होता है अनंत होता है, क्या होता है, अनंत होता है। निकट बिंदु कितना होता है तो पच्चीस सेंटीमीटर होता है, कितना होता है, पच्चीस सेंटीमीटर। इन दोनों प्रश्नों को याद रखिएगा, ये बहुत पूछता है कि स्वस्थ आँख के लिए दूर बिंदु अनंत होता है, स्वस्थ आँख के लिए निकट बिंदु पच्चीस। तो यहाँ पे आपका स्वस्थ आँख के लिए क्या पूछा है, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए दूर बिंदु, तो इसका ऑप्शन क्या होगा, घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, अनंत होगा, ठीक है। अब देखिए उपखंड ब स्टार्ट होता है यहाँ से। देखिए यहाँ पे दिया है F E two O three plus two A L, यहाँ पे आर का मतलब रिएक्शन कर रहा है, तो A L two O three plus two F E दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है। ऑप्शन है संयोजन अभिक्रिया है, द्विविस्थापन अभिक्रिया है, वियोजन अभिक्रिया है या विस्थापन अभिक्रिया है। F E two O three plus two A L में देखेंगे तो ए एल जो क्या है, एफ ई को यहाँ से विस्थापित कर रहा है, उसका स्थान ग्रहण करके A L two O three बना रहा है और टू एफ ई को क्या कर रहा है, उसके स्थान से हटा दे रहा है, यानी क्या कर रहा है कि विस्थापित कर रहा है। इसमें से कौन सा ऑप्शन सही होगा, विस्थापन अभिक्रिया सही होगा, यानी कि उसे विस्थापित कर रहा है तो यहाँ पे कौन सा सही होगा, विस्थापन अभिक्रिया हो जाएगा, ठीक है। अगला सवाल देखिए, कोई विलयन लाल लिटमस, यहाँ ध्यान दीजिएगा, लाल लिटमस को क्या कर दे रहा है, नीला, क्या कर रहा है, लाल लिटमस को नीला कर दे रहा है, तो इसका पीएच मान होगा। अब फ्रेंड्स आप सभी को पता होना चाहिए कि जब कोई विलयन यदि लाल लिटमस को क्या कर रहा है, नीला, तो क्या होता है, ये क्षार होता है, क्या होता है, क्षार। ये पता होना चाहिए कि कोई विलयन लाल लिटमस को यदि नीला कर रहा है तो कैसा हो जाता है, क्षार होता है। और क्षार का जो पीएच मान होता है उस हमेशा क्या होता है, सात से अधिक होता है। क्षार का पीएच मान क्या होता है, सात से अधिक। अब यहाँ पे ऑप्शन में देखिएगा सात से अधिक कौन सा है, तो यहाँ पे एक दिया है, चार दिया है, पाँच दिया है, दस, तो सात से अधिक दस है, तो यहाँ पे सही जवाब क्या होगा, घ वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे याद रखिएगा कि लाल लिटमस जो होता है नीला कर देता है, तो ये सात से अधिक होता है। तो यहाँ पे दस के जगह कभी आठ, कभी सा, कभी नौ, दस, इस तरह से ऑप्शन मिलता रहता है। तो इसका सही जवाब यहाँ दस दिया तो यहाँ पे दस हो जाएगा। यदि आठ रहता तो दस नहीं देता, दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन देगा, दस देगा या आठ देगा। तो यहाँ पे कौन सा सही जवाब, घ वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला सवाल दसवां देखिए, निम्न में प्रबल क्षार है। ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा। क्षार का मतलब क्या होता है कि जैसे विलयन होता है उसमें क्या होना चाहिए, ओ एच की मात्रा उपस्थित होना चाहिए। यदि ओ एच रहेगा तो आपका क्या हो जाए, क्षार होगा। तो यहाँ ध्यान दीजिए, सी ए ओ एच ट्वाइस, इसमें भी ओ एच है, के ओ एच इसमें भी ओ एच है, M G O H twice इसमें भी ओ एच, ओ एच इसमें भी। इसका मतलब सभी क्या है आपके क्षार है। लेकिन यहाँ पे पूछा है प्रबल क्षार, तो प्रबल क्षार याद रखिएगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड होता है, के ओ एच होता है। इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, ग्यारह नंबर का देखिए, सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या है, यानी कि उसमें बताना है कि हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितना है। तो पहले से आपको पता होना चाहिए कि सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला क्या होता है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का फार्मूला होता है H two S O four होता है, जिसे तेजाब का फार्मूला भी कहते हैं। इसमें हाइड्रोजन की संख्या कितना है टोटल, दो है ना। इसका सही जवाब क्या होगा, क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, इस प्रकार से प्रश्न आपके बोर्ड के एग्जाम में आते हैं। सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणु की संख्या कितना है, दो है। समझ में आ गया। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी धातु अम्ल से अम्ल में से हाइड्रोजन विस्थापित कर देता है। ठीक है, तो अब देखिए आपको सक्रियता श्रेणी पढ़ाए हैं, उसमें आप सभी को पढ़ाए हैं कि कौन सा तत्व सबसे अधिक क्रियाशील है, कौन सा उससे कम, कौन सा उससे कम। तो जो ज़्यादा अभिक्रियाशील होता है वह हाइड्रोजन क्या करता है, विस्थापित कर देता है। तो इसमें ऑप्शन में देखेंगे तो हाइड्रोजन से देखिए आपको पढ़ाए थे तो हाइड्रोजन से नीचे सी यू एच जी, तो ये ऑप्शन में तो सही हो नहीं सकता है। अब बच रहा है पी टी एम जी, तो पी टी और एम जी में भी देखेंगे तो सक्रियता श्रेणी में सबसे ऊपर कौन सा है, एम जी है। ये क्या करता है, क ऑप्शन सही हो जाएगा कि जो मैग्नीशियम होता है उसके धातु अम्ल में से हाइड्रोजन को विस्थापित कर देता है। तो सब, सबसे क्रियाशील क्या है इन चारों ऑप्शन में से मैग्नीशियम है, तो मैग्नीशियम क्या करेगा, हाइड्रोजन को विस्थापित कर देगा। ठीक है, तेरह नंबर का देखिए, निम्नलिखित में से अम्लीय लवण है। देखिए अम्लीय लवण का पहचान क्या है, जिसमें आपका यच होगा, मतलब हाइड्रोजन की मात्रा उपस्थित होगा वो अम्लीय होता है। अब ऑप्शन को ध्यान से पढ़िएगा, एन ए सी एल इसमें तो एच का मात्रा है नहीं, N A two S O four इसमें भी हाइड्रोजन नहीं है, एन सी एन इसमें भी हाइड्रोजन नहीं है, तो जिसमें आपका हाइड्रोजन होगा वो अम्लीय होता है। तो N A S S O four ये क्या हो जाएगा, ख वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए इसमें हाइड्रोजन है ना, N A N A S S O four ये वाला ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। समझ में आ गया होगा आपको। देखिए अब उपखंड स पढ़ते हैं। देखिए यकृत स्रावित करता है। इस प्रश्न को तो तुम याद कर लीजिएगा, ये बहुत बोर्ड के एग्जाम में पूछता है कि यकृत क्या स्रावित करता है। ऑप्शन है लार को स्रावित करेगा, जठर रस को, पित्त रस को या अग्न्याशयी रस को। यकृत जो होता है आपका जो स्रावित करता है वो पित्त रस को स्रावित करता है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अगला देखिए पंद्रह नंबर का, पादपों में जाइलम का कार्य। देखिए आपको दो शब्द बार बार जब भी प्रश्न कराते हैं उसमें दो शब्द को बार बार बताते हैं, एक जाइलम के बारे में, एक फ्लोएम के बारे में बताते हैं। ये शब्द तो एकदम याद रखिएगा, फ्लोएम। देखिए जाइलम को याद करने का सबसे अच्छा तरीका से है कि यहाँ से ज ले लीजिए और यहाँ से ल ले लीजिए, तो दोनों मिलकर क्या हो जाएगा, जल हो जाएगा ना। यानी कि जो जाइलम होता है जल का संवहन करता है, तो इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्लोएम में याद रखिएगा ये भोजन को क्या करता है, भोजन का, पेड़ पौधों में भोजन का संवहन कौन करता है, तो वो होता है आपका फ्लोएम। जाइलम को याद रखिए जल का संवहन, और फ्लोएम जो होता है भोजन का संवहन करता है, ठीक है। सोलह नंबर देखिए, पराग नली में नर युग्म की संख्या होती है। जो नर युग्म होता है, जो मादा, सॉरी दोस्तों, जो नर होता है उसमें पराग नली की संख्या कितनी होती है, तो ऑप्शन एक होगा, दो होगा, तीन या आठ। इसमें कौन सा सही होगा, ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दो होता है। अगला सवाल देखिए सत्रहवां नंबर का कि मनुष्य के प्रत्येक जबड़े में चर्वणक दंतों की संख्या कितनी होती है, तो इसे डायरेक्ट याद रखिएगा, चर्वणक की संख्या कितनी होती है, टोटल छः होता है। तो इसका सही जवाब ग वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिका की संख्या होता है, इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको याद रखिएगा। मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिकाओं की संख्या कितनी होती है, ऑप्शन है पंद्रह जोड़ी, इकतीस जोड़ी, इक्कीस जोड़ी या अनिश्चित होता है। इसे याद रखिएगा कि इकतीस जोड़ी होती है। मेरुरज्जु से निकलने वाली मेरु तंत्रिका की संख्या कितनी होती है, इकतीस जोड़ी होती है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, पराग कोश में होता है, यानी कि देखिए पराग कोश में क्या होता है, तो पराग कण होता है। पराग कोश में क्या होता है, पहले तो यही याद रखिए, बार बार पूछता है कि पराग कोश में क्या होता है, पराग कण होता है। क्या होता है, पराग कण होता है। तो पराग कोश में क्या होता है, पराग कण। लेकिन ऑप्शन में पराग कण तो दिया नहीं है। ऑप्शन है बाह्य दल होगा, वर्तिका होगा, या अंडाशय होगा, या अंड या बीजांड होगा। तो यहाँ पे आप याद रखिएगा पराग कोश में जो होता है वर्तिका होता है। इसका सही जवाब ख वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला देखिए, पीढ़ी में तीन अनुपाते वन अनुपात प्राप्त होता है, किसमें आपका ये प्राप्त होता है, एक संकर क्रॉस में, द्विसंकर क्रॉस में, क तथा ख दोनों में, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तीन अनुपात जो दो प्राप्त होता है एक संकर क्रॉस में होता है, तो इसका सही जवाब क वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब अगले नंबर के सवालों को देखिए, इन प्रश्नों को आप तैयार कर लीजिएगा बोर्ड के एग्जाम के लिए। देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न है। देखिए पहला सवाल आपका है कि पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी उत्तल दर्पण, यहाँ ध्यान दीजिएगा उत्तल दर्पण से कोई बिंब दस सेंटीमीटर दूरी पर रखा है, प्रतिबिंब की स्थिति तथा प्रकृति ज्ञात कीजिए। टोटल चार नंबर का है, इस प्रश्न को आप लगा लीजिएगा, ठीक है।
अगला है बायोसेवर्ट का नियम क्या है, इस पर इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ये भी चार नंबर का है। अगला प्रश्न है कि एक घंटे में पचास वोल्ट विभवांतर छियानवे हज़ार कूलाम आवेश का स्थानांतरित करने में उत्पन्न ऊष्मा परिकलित कीजिए। आपको ऊष्मा ज्ञात करना ये चार नंबर का है। ये इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिएगा। अब विस्तृत प्रश्न देखिए आपका, इन प्रश्नों उत्तम दर्पण के लिए, यहाँ उत्तम नहीं होगा उत्तल होगा, ठीक है। उत्तल दर्पण के लिए one upon F equal to one upon U plus one upon V का निगमन कीजिए, जहाँ संकेतों में एफ क्या है, यू क्या है, वी क्या है, इनके बारे में आपको लिखना रहेगा। ये छः नंबर का, ठीक है। अगला देखिए ये प्रश्न आया तो ठीक नहीं तो अथवा में दिया है कि चुंबकीय क्षेत्र में स्थित धारावाही चालक पर लगने वाले बल का सूत्र का निगमन करना है, आपको ज्ञात करना है, ये भी आपका छह नंबर। इन दोनों में से जो आ रहा है उसको आपको हल करना है। अगला सवाल उपखंड ब है, इसको भी आप तैयार कर लीजिएगा कि निम्नलिखित समीकरणों को संतुलित करना है कि आपका देखिए क ख ग और घ चार गो है, ये टोटल चार नंबर का है, इसको संतुलित आप जरूर कर लीजिएगा। आपका छठवां नंबर का सवाल देखिए, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम लिखना है, सूत्र लिखना है। ब्लीचिंग पाउडर के बारे में बताए हैं, इसका क्या करना, रासायनिक सूत्र, रासायनिक नाम लिखिएगा और सूत्र लिखिएगा। और जब हवा में खुला ब्लीचिंग पाउडर को छोड़ते हैं तो क्या होता है, ब्लीचिंग पाउडर के दो उपयोग लिखना है। टोटल कितने नंबर का है, चार नंबर का। इस प्रश्न को ब्लीचिंग पाउडर को तैयार कर लीजिएगा, आप सभी को पढ़ाए हैं उसको एक बार नोट्स को जरूर देख लीजिए। अगला है अयस्क के सांद्रण से आप क्या समझते हैं, सांद्रण आपको पढ़ा चुके हैं। अयस्क के सांद्रण से आप क्या समझते हैं, अयस्क के सांद्रण के मुख्य विधियां जो है उसका वर्णन करना है आपको दो दो लाइन में, तो छः नंबर का रहेगा। अथवा में ये आ रहा है तो ठीक, नहीं तो इसके अलावा अगला प्रश्न है रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, कितने प्रकार की होती है, प्रत्येक उदाहरण दीजिए। रासायनिक अभिक्रिया के बारे में बताएं, सभी को अच्छे से डिटेल से बताए थे आपको। इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। इसके अलावा उपखंड सौ है। अब देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न में अमाशय किसे कहते हैं, इसके तीन प्रमुख कार्य लिखना है जो कि चार नंबर का है, बायोलॉजी के प्रश्न है, इसको याद कर लीजिएगा। और गर्भ निरोध की विभिन्न विधियां कौन सी है, इसमें चार नंबर का है। इसके अलावा स्वपरागण के लिए आवश्यक अनुकूल तथा उनके लाभ एवं हानियां लिखना है, टोटल चार नंबर का। इन प्रश्नों को आप जरूर तैयार कर लीजिए। विस्तृत प्रश्न में देखें, मुख से लेकर आमाशय तक जाने वाली पाचन क्रिया को प्रभावित करने वाले विकारों के कार्यों का उल्लेख कीजिए, टोटल छः नंबर। ये आर ठीक नहीं तो यकृत के कार्यों का उल्लेख कीजिए। फ्रेंड्स ये संपूर्ण आपका विज्ञान का प्रश्न था, ठीक है। और इन सभी प्रश्नों को आप जरूर तैयार करके ही बोर्ड के एग्जाम में पेपर देने जाएं। और यदि आपको वीडियो इसी प्रकार का वीडियो प्राप्त करना है और वीडियो यदि आपको पसंद आए तो वीडियो के साथ में लाइक कर लें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को साथ में सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें।